इस वीडियो में हम class 9th Bihar board का हिंदी बुक का ये चैप्टर छः अष्टावक्र का आपका टोटल सत्रह सत्रह ऑब्जेक्टिव आपको, सॉरी अठारह ऑब्जेक्टिव आपको बताएंगे। तो लास्ट तक आप बने रहिए और लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि अगली वीडियो आपसे मिस ना हो। देखिए, विष्णु प्रभाकर रचित कौन सी पुस्तक है? तो विष्णु प्रभाकर रचित पुस्तक जो है आवारा मसीहा है, ये ध्यान रखना आपको। अष्टावक्र के पैर कवि की डैश की तरफ बलखते हैं, नायिका की तरफ, ऑप्शन सी होगा। अष्टावक्र की मृत्यु के समय डैश ने डॉक्टर बुलवाया, ऑप्शन बी होगा कुल्फी वाले ने डॉक्टर बुलाया। अष्टावक्र की मृत्यु के समय गंभीर स्वर में डैश को पुकारा, तो अष्टावक्र माँ शब्द पुकारा था, ऑप्शन नंबर सी। बोलने में अष्टावक्र साधारण आदमी से डैश समय लेता था, तो इसका ऑप्शन डी होगा पाँच गुना। अगला क्वेश्चन है छह नंबर, मृत्यु के समय अष्टावक्र ने किसको धीमे स्वर में पुकारा? इसका उत्तर होगा बी, माँ को। सात नंबर प्रश्न है, अष्टावक्र के पिता की मृत्यु अष्टावक्र डैश के काल में ही हो गई थी, तो अष्टावक्र के शैशव काल में। अष्टावक्र कहाँ रहता था? ऑप्शन बी होगा शहर की एक बद, बदबूदार कोठरी में। नौ नंबर प्रश्न है, अष्टावक्र क्या क्या बेचा करता था? ऑप्शन बी होगा चाट का सामान। दस नंबर प्रश्न, अष्टावक्र की माँ माथा क्यों ठोका करती थी? तो ऑप्शन डी होगा इसका अष्टावक्र को पागलपन की सरलता देखकर। ग्यारह नंबर प्रश्न है, अष्टावक्र पाठ गद्य की कौन सी विधा है? इसका ऑप्शन होगा डी रेखा चित्र। बारह नंबर प्रश्न, अष्टावक्र की माँ सधवा नहीं डैश थी, उसकी माँ क्या थी? विधवा थी। गर्मी के दिनों में अष्टावक्र माँ बेटे कहाँ सोया करते थे? तो मंदिर मंदिर की सीढ़ियों पर, ऑप्शन ए। चौदह नंबर प्रश्न, अष्टावक्र रोज शाम में खेमचा लगाकर डैश बेचा करता था, ऑप्शन ए होगा चाट। पंद्रह नंबर प्रश्न, अष्टावक्र के स्मृति पटल पर की संख्या डैश पत्थर की रेखा की तरह अंकित थी, तो चार की संख्या। अष्टावक्र का सुख मुख डैश और वक्र था, तो ऑप्शन नंबर इसका बी होगा लंबा और वक्र था। अष्टावक्र का नाम डैश भाषा के शब्द का नाम था, तो संस्कृत भाषा के शब्द का नाम था। और लास्ट प्रश्न है, अष्टावक्र के पिता कब चल बसे थे? तो अष्टावक्र के होश में आने के साथ। वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अगला वीडियो चैप्टर सात का जब आप सब्सक्राइब किए हुए रहोगे तभी आपको नोटिफिकेशन जाएगा। थैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो में।